हम्म,
गुड मॉर्निंग फिफ्थ क्लास आज हम स्टार्ट करेंगे आपका एक नया चैप्टर जिसका नाम है chapter number eleven perimeter and area okay तो इस चैप्टर में हम सबसे पहले एक्सरसाइज 11.1 का स्टार्ट करेंगे पेरीमीटर से कि आखिरकार पेरीमीटर क्या होता है।
हाँ हाँ
ओके तो आपका पेरीमीटर आप पहले समझो पेरीमीटर क्या होता है।
हम्म
जो लेंथ होती है बाउंड्री की, ठीक है complete length of the boundary ये जो बाहर बाहर का जो एरिया होता है, ये जैसे ये आपका है तो ये कंप्लीट जो बाउंड्री की लेंथ होती है, वो आपका क्या होता है पेरीमीटर।
अच्छा। तुम यार ओखला वाले से कैसे भी ओखला में कैसे भी करके बात करो यार उनसे बोलो भाई प्लीज यार। वही राजू से।
तो इनको जब हम पूरे को ऐड कर देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, इस पर्टिकुलर फिगर का पेरीमीटर मिल जाएगा। उसी तरीके से ये आपका जो फिगर है, वो ट्रायंगुलर फिगर है, ट्रायंगल है एक्चुअली।
हम्म हम्म
तो हम क्या करेंगे, जब ये तीनों साइड्स, ये जो बाउंड्री की एक साइड, दो साइड और तीसरी साइड, इन तीनों को ऐड कर देंगे तो हमें पेरीमीटर पता चल जाएगा।
अच्छा। चलो देखता हूँ मैं फिर हाँ।
इसी तरीके से इस फिगर का भी और इस फिगर का भी, ठीक है। तो हम क्वेश्चन नंबर वन से स्टार्ट करते हैं।
अरे अब मैं मेरे पास पार्टी है ना आप पार्टी है भाई।
सबसे पहले है आपका पेरीमीटर निकालना है इन फिगर का, तो हमने लिखा पेरीमीटर
हम्म
is equal to, अब जो आपको जितनी भी साइड दिया उनको ऐड कर लो, six plus eight plus ten plus eight, okay.
हम्म ठीक है। हम्म
अब इनको हम ऐड कर लेते हैं, सिक्स और एट कितना हो जाएगा, फोर्टीन, ओके, प्लस टेन और एट कितना हो गया, एटीन, इन दोनों को प्लस कर दो, एट और फोर कितना हो गया, ट्वेल्व, वन और वन, टू और वन, थर्टी टू।
हम्म। चलो ठीक है फिर हाँ। ठीक है। ठीक है।
तो ये आपका हो गया एटीन और फोर्टीन को आपने प्लस करा तो आपके पास हो गया थर्टी टू। आपके पास यूनिट क्या थी, सेंटीमीटर, तो आप इसके पीछे यूनिट लगा दोगे सेंटीमीटर, ओके। तो इसी तरीके से आप पूरा क्वेश्चन नंबर वन ट्राई करेंगे, ठीक है।
टैग की ना तो फ़ोटो खींची ना कुछ खींचा कुछ करा
नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं कंप्लीट द टेबल, मतलब आपको एक साइड दिया है स्क्वायर की टेबल कंप्लीट करनी है और दूसरी साइड रेक्टेंगल की टेबल कंप्लीट करनी है।
ना साइट विज़िट कर रखी है।
लेकिन इससे पहले हम जानेंगे, देखो एक चीज़ अगर आप ध्यान से देखो तो स्क्वायर के उसमें आपको सिर्फ साइड दिया है और बोला है कि पेरीमीटर निकालो, जबकि रेक्टेंगल में आपको एक लेंथ दिया है और ब्रेथ दिया है, फिर पूछा है पेरीमीटर निकालो, ठीक है।
घर लेने के लिए वैसे कह रहा हूँ पैसे घर ले लो वहाँ पे वो लेने के लिए कह रहा हूँ मना कर रहे हैं।
तो पहले हम ये दोनों फिगर समझेंगे कि स्क्वायर क्या होता है और रेक्टेंगल क्या होता है, ठीक है। जब हम स्क्वायर की बात करते हैं बेटा, तो स्क्वायर में क्या होता है, आपकी चारों साइड्स बराबर होती हैं।
कल लेने के लिए पैंतीस लाख के। पता भी नहीं है वहाँ पे साइट पे भी नहीं जा रहे थे कि कौन सा डंपर है क्या है वो है।
इसका मतलब साइड क्या होती है पहले ये समझ लेते हैं। यहाँ पे ये जहाँ पे एक लाइन सेगमेंट खत्म हो रहा है, दिस इज़ वन साइड, ठीक है।
ऐसी बैठे चल।
ये वाला आपका नेक्स्ट वाली साइड हो गई, ये वाली आपकी तीसरी साइड और ये आपकी फोर्थ साइड।
उस टाइम भी ऐसे बोल के मैंने फिर वापस करवाया और फिर दे दिया आज। मैं इतने दिनों से टरकाया हूँ।
तो ये आपकी एक स्क्वायर में कितनी साइड होती हैं, फोर साइड होती हैं, ठीक है। और क्या होता है कि जो स्क्वायर की सारी साइड होती हैं वो बराबर होती हैं। इसका मतलब समझो, अगर ये फोर सेंटीमीटर की लाइन है तो ये भी फोर सेंटीमीटर की साइड होगी, ये भी फोर सेंटीमीटर की साइड होगी और ये भी फोर सेंटीमीटर की साइड होगी। मैंने क्या बोला, साइड होगी, ठीक है। तो अगर मुझे इस चीज़ का, ये पूरी एक साइड है, ये दूसरी साइड, तीसरी साइड और ये फोर्थ साइड, ठीक है। तो अगर हम इसकी बात कर रहे हैं, किस किसकी बात कर रहे हैं अभी हम, स्क्वायर की, ओके। तो अगर हम स्क्वायर का पेरीमीटर निकालते हैं, क्या निकालते हैं, पेरीमीटर निकालते हैं तो हम उसका पहले फॉर्मूला याद कर लेते हैं। तो पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर मैंने आपको क्या बताया था, मैंने आपको बोला था अगर हम किसी भी फिगर का क्या निकालते हैं, पेरीमीटर निकालते हैं, तो पेरीमीटर का मतलब होता है ये जो आपकी आउटर लेंथ है ना किसी भी एरिया की, ये इसको हम ऐड कर देते हैं। अब ये कितना है, four centimetre, four centimetre, four centimetre, four centimetre. Okay, तो ये है क्या, सारी साइड है। और कितनी साइड है टोटल, चार। तो हम इसका फॉर्मूला याद करने का आपको मैं बताती हूँ। तो फोर इंटू टोटल कितनी साइड है, वन टू थ्री फोर, और हम कितनी क्या है ये सारी साइड, तो हमारा ये फॉर्मूला हो जाता है फोर इंटू साइड। किसका निकालते हैं जब, स्क्वायर का। क्यों हुआ फोर इंटू साइड, क्योंकि स्क्वायर की सारी साइड क्या होती है, इक्वल होती हैं। जैसे कि हम एक और ले लेते हैं, जैसे ये एक और स्क्वायर है, अब इसकी साइड यहाँ पे टू सेंटीमीटर है, तो ये भी क्या होगी, टू सेंटीमीटर, ये भी टू सेंटीमीटर और ये भी टू सेंटीमीटर। ठीक है, अब मैंने आपको बोला टोटल साइड कितनी है, वन टू थ्री फोर। इन तीनों, इन चारों को आप जब ऐड कर दोगे तो आपको क्या मिलेगा, देखो टू, टू और टू कितना हो गया, फोर, फोर और टू सिक्स, और टू आपने ऐड किया कितना हो गया, एट हो गया। अब इतना बार आप मतलब प्लस करते जा रहे हो तब आपको एट मिला है। अब यहाँ पे देखो अगर हम इस फॉर्मूले से लगाएंगे तो हमने लिखा फोर इंटू साइड कितनी है, टू, तो साइड की मतलब लेंथ कितनी है, तो टू सेंटीमीटर है, तो फोर टू जा एट सेंटीमीटर, ईजिली निकल गया। ऐसे हम इसका निकालते, फोर इंटू साइड आपका फॉर्मूला है, तो आपने लिखा फोर इंटू साइड की लेंथ कितनी है, फोर, तो आपका ये हो जाता है फोर फोर जा सिक्सटीन सेंटीमीटर। और चाहे तो आप ऐड करके देख लो, फोर और फोर को ऐड किया कितना हो गया एट, एट में फोर ऐड किया कितना हो जाएगा ट्वेल्व, ट्वेल्व में फोर ऐड करा सिक्सटीन। ठीक है, आप इसे चाहे तो फॉर्मूले से कर लो, चाहे इस तरीके से कर लो, लेकिन आपको ये फॉर्मूला याद होना चाहिए। फॉर्मूला क्या है पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर का, फोर इंटू साइड। अब हम बात करते हैं दूसरे फिगर की। दूसरा फिगर आपका क्या है, रेक्टेंगल। ठीक है, अब रेक्टेंगल की कैसे किस तरीके का होता है, जनरली जो हमारा रूम होता है वो रेक्टेंगुलर शेप में होता है। ठीक है, हमारे घर में जनरली फोटो फ्रेम्स कैसे होते हैं, रेक्टेंगुलर शेप के होते हैं। तो इस तरीके का होता है आपका एक रेक्टेंगल, जिसमें क्या होती है, ये देखो यहाँ पर तो चारों साइड बराबर थी, अब यहाँ पे देखो ये दोनों साइड इक्वल हैं और ये दोनों साइड इक्वल हैं, ये वाली और ये वाली बराबर हैं और ये वाली और ये वाली बराबर हैं। ठीक है, तो सपोज अगर ये फाइव सेंटीमीटर की है तो इसके सामने वाली जो साइड होगी वो भी कितने की होगी, फाइव सेंटीमीटर की। अगर ये थ्री सेंटीमीटर की है तो ये भी कितने की होगी, थ्री सेंटीमीटर की। ठीक है, अब हमारे इसमें रेक्टेंगल में क्या होता है, एक लेंथ होता है, लेंथ मतलब कितना लंबा है, ठीक है, और एक होता है ब्रेथ, मतलब किसी भी चीज़ की कितनी चौड़ाई है, ठीक है, कितना चौड़ा है। तो अब ये देखो, ये होती है आपकी लेंथ, ये हो गई आपकी लेंथ और ये हो गई आपकी ब्रेथ। ठीक है, ये दोनों क्या हो गई ब्रेथ और ये क्या हो गई दोनों आपकी लेंथ। ठीक है, अब देखो लेंथ कितनी है, फाइव सेंटीमीटर, ब्रेथ क्या है? थ्री सेंटीमीटर। अब आपको निकालना है पेरीमीटर। तो पेरीमीटर कैसे निकालते हैं? तो पेरीमीटर हम किसका निकाल रहे हैं? रेक्टेंगल का। तो इसका एक फॉर्मूला होता है, देखो लेंथ कितनी है? वन टू, दो लेंथ है, और ब्रेथ कितनी है? वन टू, दो ब्रेथ हैं। इसका मतलब अगर हम इसको देखें तो एक लेंथ है, एक लेंथ है, एक ब्रेथ है, एक ब्रेथ है। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं? टू एल, और इसको हम क्या लिख सकते हैं? टू बी, है ना। तो अगर इन दोनों में एक जैसी चीज़ क्या है? टू, तो टू आपका क्या निकल जाता है? कॉमन। तो आपके पास अंदर क्या रह जाता है? एल प्लस बी। तो फॉर्मूला, ये मैंने आपको फॉर्मूला निकालने का तरीका बताया है। एक्चुअली मैं आपको फॉर्मूला सिर्फ ये याद करना है, perimeter of rectangle is equal to two length plus breadth, ठीक है। और लेंथ को हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं? एल से, और ब्रेथ को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं? बी से। अगर आपको ये फॉर्मूला समझ में आ गया है तो हम ये क्वेश्चन बहुत ईजिली कर सकते हैं, ठीक है। हम सेकंड क्वेश्चन की पहले फर्स्ट वाला देखेंगे जिसमें आपको स्क्वायर वाली टेबल ए दी है। तो देखो बच्चे, साइड कितनी है? फाइव सेंटीमीटर, और हमें क्या फाइंड आउट करना है? पेरीमीटर। किसका पेरीमीटर? स्क्वायर का, राइट। अगर ये रेक्टेंगल होता तो इसमें एक लेंथ दिया जाता और एक ब्रेथ दिया जाता। तो अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम फर्स्ट वाला करने की कोशिश करेंगे। क्या है, साइड कितनी दी है आपको? फाइव सेंटीमीटर। तो आप नोटबुक में ऐसे टेबल नहीं बनाएंगे, आप लिखेंगे ए साइड, ये आपको क्या दिया है? साइड कितनी दी है? फाइव सेंटीमीटर। तो आप नोटबुक में लिखेंगे side is equal to five centimetre, ठीक है। क्या पूछा है आपसे? पेरीमीटर। फिर आप पेरीमीटर ऑफ किसका पूछा है? स्क्वायर का। तो पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर का फॉर्मूला लगाएंगे। फॉर्मूला क्या होता है? फोर इंटू साइड, ठीक है। अब यहाँ पर फोर तो फोर ही रहेगा, बीच में क्या है आपका साइन? मल्टीप्लाई। साइड कितनी है? देखो side is equal to five centimetre, तो हमने लिखा फाइव, तो फोर फाइव जे कितना हो गया? ट्वेंटी। यूनिट क्या थी? सेंटीमीटर। इजी। इसी तरीके से आपको सेकेंड वाला और थर्ड वाला करना है। अब आपको डी वाला मैं बताती हूँ। अब डी वाला अलग तरीके से क्यों है? क्योंकि इस बार आपको साइड नहीं दे रखी है, क्या दे रखा है? पेरीमीटर दे रखा है। ओके, तो जो हमें दे रखा है हम उसको लिख लेते हैं। ये हम कर रहे हैं डी क्वेश्चन, ठीक है। तो हमें दे रखा है इस बार पेरीमीटर, तो हमने लिखा पेरीमीटर, किसका पेरीमीटर है? स्क्वायर का। कितना दे रखा है स्क्वायर का पेरीमीटर हमें? 172 सेंटीमीटर, यही दे रखा है, ठीक है। हमें क्या फाइंड आउट करना है? हमें साइड फाइंड आउट करनी है, साइड की वैल्यू निकालनी है। तो हमें पता है पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर का फॉर्मूला क्या होता है? फोर इंटू साइड।
ठीक है? Is equal to one hundred seventy two. ये आपकी पेरीमीटर, ये यही आ गया, आपने स्क्वायर, पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर का फॉर्मूला लिख दिया। आपको वैल्यू किसकी चाहिए? साइड की। आपको एक चीज़ याद रखना है कि जब भी हमारे, हमें जिसकी भी वैल्यू निकालनी हो, उसके साथ अगर कोई चीज़ मल्टीप्लाई में है, और ये देखो ये भी नंबर है और ये भी नंबर है, इसको तो हम कुछ नहीं कर सकते, हमें तो इसकी वैल्यू निकालनी है, तो जो दो नंबर हैं उन्हीं को तो हम कैलकुलेशन कर सकते हैं उन्हीं के ऊपर।
तो बिट्टू तूने मम्मी के मोबाइल पर गूगल पे इंस्टॉल किया था?
तो हम क्या करेंगे, साइड इज इक्वल टू, हम क्या करेंगे,
हाँ ये
जो यहाँ पे अगर मल्टीप्लाई में है तो इधर जाके आपके राइट हैंड साइड में जाके हमेशा उसका साइन चेंज आता है। अगर कोई चीज़ मल्टीप्लाई में है तो वो डिवाइड में हो जाएगी, कोई चीज़ अगर प्लस में होगी तो माइनस में।
तो उसके पैसे कैसे निकालेंगे?
यहाँ किस में है? मल्टीप्लाई में, तो आप किसमें हो जाएगी?
अकाउंट में जाते हो पैसे।
डिवाइड में हो जाएगी। ठीक है, समझ में आ गया।
हाँ।
अब हम इसको डिवाइड करेंगे, आप इसे रफ कॉलम में
तो कैसे जाएँगे उसमें? अकाउंट नंबर लिखा तूने?
जो रजिस्टर्ड होता है अकाउंट नंबर रजिस्टर्ड करना होता
आप डिवाइड कर दो, तो फोर फोर जा सिक्सटीन,
तूने मम्मी का अकाउंट बना रजिस्टर्ड
अभी नहीं कर रखा कुछ।
तो फिर वो वो उसमें पे करेगा वो तेरी मम्मी बोला पे करने पे किसमें आएगा?
सेवन में से सिक्स गया वन और यहाँ पे आ गया टू, तो फोर थ्री जा ट्वेल्व, कैंसिल हो गया।
कुछ भी नहीं।
आपके पास यहाँ पर आंसर कितना आ गया?
तो अभी वो चालू नहीं है तो कहाँ से आएगा?
फोर्टी थ्री, तो आपके पास आ जाएगा फोर्टी थ्री सेंटीमीटर। इसका मतलब साइड की वैल्यू कितनी है? साइड की वैल्यू है फोर्टी थ्री सेंटीमीटर। ओके, आपको इसी तरीके से इसके जितने भी क्वेश्चंस रह गए हैं वो आपको होमवर्क में करने हैं। ठीक है, नेक्स्ट वाला हम समझते हैं टेबल बी, जिसमें हम रेक्टेंगल की बात कर रहे हैं। ओके, तो जब हम रेक्टेंगल की बात कर रहे हैं तो देखो मैंने आपको क्या बोला था, लेंथ और ब्रेथ आपको दिया जाएगा। ठीक है, तो अगर हम टेबल बी को देखें उसमें फर्स्ट देखते हैं। ठीक है, सबसे पहले हमें दिया है लेंथ, आपकी टेबल में ही लिखा है लेंथ कितनी दी है आपको, फोर सेंटीमीटर, और दूसरी चीज़ आपको दी है ब्रेथ। आपको क्या निकालना है, आपको निकालना है पेरीमीटर। पेरीमीटर किसका निकालना है, पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल निकालना है। जब आप पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल निकालेंगे तो फॉर्मूला क्या आ जाएगा, two L plus B. Okay, two length plus breadth. Okay, length आपकी क्या है, फोर सेंटीमीटर, और ब्रेथ आपकी क्या है, थ्री सेंटीमीटर। तो आपने लिखा टू, एल की वैल्यू कितनी हो गई, फोर, फिर आपने क्या लिया प्लस, और ब्रेथ की वैल्यू हो गई थ्री। तो फोर और थ्री को प्लस करा कितना हो जाएगा, टू इंटू फोर और थ्री को प्लस करा कितना हो गया, सेवन, तो टू सेवन जा कितना हो गया, फोर्टीन सेंटीमीटर। बस इतना इजी सा सवाल है ये। ठीक है, अब इसमें आपको एक पॉइंट वाला दिया है तो मैं आपको पॉइंट वाला भी मल्टीप्लाई करके दिखा देती हूँ, मतलब सॉल्व करके दिखा देती हूँ, फिर आप सारे क्वेश्चन अपने आप कर लेना। ठीक है, सबसे पहले आपको लेंथ दिया है, हम शॉर्ट फॉर्म में लेंथ को कैसे लिखते हैं, एल, तो कितना दिया है टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, और आपको दिया है ब्रेथ कितना दिया है टू पॉइंट वन सेंटीमीटर। फॉर्मूला क्या होता है पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल का, पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल का फॉर्मूला होता है टू एल प्लस बी।
Two L plus B okay two लिखा एल की वैल्यू कितनी है? Two point five plus breadth की वैल्यू कितनी है? टू पॉइंट वन अब हम इनको प्लस करेंगे। टू पॉइंट फाइव और टू पॉइंट वन को। तो पहले हम एक नंबर लिख लेते हैं जो हमारे पास है टू पॉइंट फाइव उसके बाद देखो पॉइंट के नीचे पॉइंट लिखो। पॉइंट के बाद कौन सा नंबर है? वन तो उसको यहाँ लिख दो। पॉइंट से पहले क्या नंबर है? टू। अब दोनों को क्या कर दो? ऐड। फाइव और वन सिक्स, टू और टू फोर। तो आपके पास आ गया फोर पॉइंट सिक्स। यहाँ पर आ गया टू। अब जब ब्रैकेट और नंबर के बीच में कोई साइन नहीं होता तो हम कौन सा साइन मानते हैं? मल्टीप्लाई। अब इसकी मल्टीप्लाई कर दो तो टू सिक्स जा ट्वेल्व, कैरी वन हो जाएगा, टू फोर जा एट और वन नाइन। पॉइंट के बाद कितने नंबर है? एक, तो आपका आंसर आ जाएगा nine point two centimetre. Okay, ठीक है। तो आपको इसी तरीके से ये क्वेश्चन अच्छे से करना है। जब ये क्वेश्चन आप सॉल्व कर लोगे तो उसके बाद आगे वाले क्वेश्चन ईजिली आज हो जाएंगे, ठीक है।